नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। यूएसए, जो दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश माना जाता है, एक ऐसा देश जिसके अंदर हल्का सा भी झटका अगर लग जाए तो उसके शॉक वेव्स पूरी दुनिया में महसूस किए जाते हैं। एक ऐसा देश जिसकी फैशन सेंस पूरी दुनिया में कॉपी की जाती है। एक ऐसा देश जिसके शेयर मार्केट पूरी दुनिया के मार्केट ट्रेंड्स को इन्फ्लुएंस करते हैं। एक ऐसा देश जिसकी आंतरिक राजनीति पूरी दुनिया की नीति को, यानी कि भू राजनीति, यानी कि पूरी दुनिया में Geopolitics को इन्फ्लुएंस करती है। पूरी दुनिया में जहां कहीं भी इंटेलेक्चुअल्स हैं, इस देश का नाम सुनकर, यूएसए का नाम सुनकर तुरंत ही एकदम ही मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। उसमें से कई सारे भारत में भी हैं। लेकिन जिस तरह का चित्रण यूएसए का पूरी दुनिया में किया जाता है, जिस तरह से यूएसए पूरी दुनिया में प्रदर्शित किया जाता है, क्या यूएसए हकीकत में वैसा है? क्या यूएसए का लोकतंत्र हकीकत में सबसे सफल लोकतंत्र है? क्या यूएसए में जो इलेक्शंस हो रहे हैं, जो चुनाव हो रहे हैं, वो क्या आइडियल हैं? क्या एक मार्गदर्शक के रूप में उसको लिया जा सकता है? क्या एक एग्जाम्पल के रूप में उसको लिया जा सकता है? इसके ऊपर हमने कुछ खोजबीन की, कुछ आर्टिकल्स पढ़े, कुछ वीडियोस भी निकाले और अल्टीमेटली हमने जो समराइज किया वो हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको इस प्रकार की खबरें और इंफॉर्मेशन जो कि आमतौर पर पूरी दुनिया में डिस्कस नहीं होती है कहीं पर भी मेन स्ट्रीम मीडिया में, वो आप लोगों को मिलती रहे ताकि आप भी समझ पाए कि दुनिया में जो अलग-अलग देश हैं और खास करके ऐसे देश जो खुद को बड़ा बताते हैं, उनकी पर्दे के पीछे की हकीकत क्या है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें, भारत में जब चुनाव होते हैं और जब हम लोग वोट देने जाते हैं तो उस समय हम लोगों को वोटर आईडी दिखाना, जिसमें हम लोग इलेक्शन कार्ड यूजुअली लेकर जाते हैं, जिसमें हमारी फोटो भी होती है, वो लेकर जाना जरूरी होता है। उसको देखकर वहां पर जो भी मौके पर लोग होते हैं, जो भी ऑफिशियल्स होते हैं, वो लिस्ट में हम लोगों का नाम टैली करते हैं और उसके बाद हम लोगों को आगे की प्रोसीजर करने के लिए परमिशन देते हैं। लेकिन यूएसए में कई सारे राज्य ऐसे हैं जहां पर किसी भी प्रकार का आईडी दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। ये जो आप मैप स्क्रीन पर देख सकते हैं, उसमें ब्लू कलर में जो भी स्टेट्स दिखाए गए हैं, उन स्टेट्स में फोटो आईडी दिखाना कंपलसरी है। जो ऑरेंज कलर के स्टेट्स हैं उसमें फोटो आईडी की जरूरत नहीं है, किसी भी प्रकार का आईडी आइडेंटिफिकेशन चलेगा। तो वहां पर जो ऑरेंज कलर के स्टेट्स हैं उसमें सिर्फ आईडी कार्ड दिखाना सफिशिएंट है और बाकी के जो ग्रे कलर में स्टेट्स हैं, जिसमें वेस्ट के तकरीबन सभी स्टेट्स आ जाते हैं, साउथ में एक स्टेट है, और अन्य कुछ राज्य हैं जहाँ पर किसी भी प्रकार का आइडेंटिफिकेशन दिखाना ज़रूरी नहीं है। जी हाँ, यूएसए में हाल में ये जो इलेक्शंस हो रहे हैं 2024 में, उसमें कई सारे यूएसए के राज्य ऐसे हैं जहाँ पर कोई भी व्यक्ति जाकर सिर्फ कोई भी नाम अनर्गल बताकर कोई भी आईडी दिखाए बिना वोट डाल सकता है। तो इससे आप समझ पाएंगे कि वहां पर voter fraud करना कितना आसान हो सकता है। संभव है कि मैं अपने बगल वाले इंसान का नाम लेकर वहां जाकर वोट डालकर आऊं। उसी प्रकार से जो भी कई सारे इलीगल इमिग्रेंट्स बाहर से आए हैं, उन लोगों को इनमें से ज्यादातर राज्यों में स्थित किया गया है, बसाया गया है, तो वो लोग वहां के जो एक्चुअल सिटीजन्स हैं उनका नाम लेकर उन लोगों के नाम पर वोट्स डाल सकते हैं। तो इसी प्रकार से यूएसए में हाल में जो इलेक्शन हो रहे हैं उसके ऊपर कितना रिलाई किया जा सकता है या उसको क्या एग्जाम्पल के तौर पर लिया जा सकता है या नहीं, ये हम खुद तय कर पाएंगे। इसमें और भी इंटरेस्टिंग अगर बात करें तो इसमें सबसे वेस्ट में जो स्टेट है California का, वहां पर एक व्यक्ति अपना वोटर आईडी लेकर वोट देने गया था। जी हाँ, ये इंसिडेंट भी रिकॉर्ड हुआ है। ये जो व्यक्ति वहां पर अपना वोटर आईडी दिखाकर वोट करने की कोशिश कर रहा था, जो कि एक ऑफिशियल वे है पूरी दुनिया में, भारत में भी, उस इंसान को वोटर आईडी दिखाने की वजह से अरेस्ट कर लिया गया। तो वहां पर यह क्लियर हो जाता है कि ये जो स्टेट्स ग्रे में दिखाए गए हैं वहां पर वोटर आईडी दिखाना भी एक गुनाह है। तो इसी प्रकार से without voter ID, without any kind of identification, USA के कई सारे स्टेट्स में कोई भी व्यक्ति जाकर किसी के भी नाम पर वोट डाल सकता है। तो ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब ये जो स्टेट्स हैं उसमें से कुछ स्टेट्स का अगर नाम लें तो उसमें आ जाता है California, जिसका हमने उदाहरण दिया। इसके अलावा इलिनॉय है, वॉशिंगटन डीसी है, मेन है, मैरीलैंड है, मैसाचुसेट्स है और अन्य ऐसे कई सारे राज्य हैं जहां पर वोट करने अगर आपको जाना है तो कोई भी आईडी आपको नहीं लगेगा। इसके बिना वो लोग वेरिफिकेशन कैसे करेंगे, उसके ऊपर एक बहुत ही बड़ा सवाल या निशान है जो कि हम सभी के दिमाग में आएगा और बहुत ही ऑथेंटिक भी है। लेकिन ये दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में से एक सबसे सफल माने जाने वाले लोकतंत्र की चुनाव की प्रक्रिया है। ये हो गए दो अलग-अलग चीजें जहां पर वोटर आईडी के बिना कोई भी व्यक्ति जाकर किसी के भी नाम पर वोट डाल सकता है। इसके बाद जब हम और भी रिसर्च कर रहे थे तब एक खास Pennsylvania स्टेट से रिलेटेड कुछ ऐसे आर्टिकल्स निकल कर आए जो काफी ही चौंकाने वाले थे। नॉर्मली परिस्थिति ऐसी होती है कि अगर कोई भी नया वोटर है तो उसको वोटर रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है, उसको वोटर आईडी में अपना नाम दाखिल करवाना पड़ता है। अब यूएसए में एक प्रक्रिया है जहां पर वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स दिए जाते हैं, तो उन फॉर्म्स को भर के जो भी कंसर्न अथॉरिटीज हैं, जो भी एजेंसीज हैं, उनको पहुंचाया जाना होता है। अब ये जो प्रक्रिया है उसमें भी खास करके Pennsylvania में जो खबरें आई हैं उसके अनुसार एक खबर है Pennsylvania के लैंकेस्टर काउंटी से, जहाँ पर तकरीबन 2500 फ्रॉड वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स पाए गए हैं। जी हाँ, एक ही संस्था के द्वारा, थर्ड पार्टी के द्वारा 2500 फ्रॉड वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स भेजे गए थे जो भी इलेक्शन एजेंसीज हैं उन लोगों को। अब ये फ्रॉड क्यों कहे जा रहे हैं, तो इनमें जो नाम बताए गए थे कहीं पर वो फ्रॉड थे, कुछ फॉर्म्स में जो एड्रेस दिए गए थे वो गलत थे, कुछ फॉर्म्स में अन्य जो डिटेल्स दी गई थी वो गलत थी। तो इसी प्रकार से जो लोग वहाँ के सिटीजन संभवतः नहीं है उन लोगों को भी वोटर लिस्ट में ऐड करने की एक दुस्साहस के चलते इस प्रकार की गतिविधि की गई हो। लैंकेस्टर काउंटी में इस प्रकार का दिखाई पड़ता है, जहाँ पर 2500 forms potentially fraud voter registration forms election authorities को भेजे गए हैं, ताकि उन लोगों के उन 2500 illegal immigration या जो सिटीजन्स नहीं है उन लोगों के भी वोटर आईडी बनकर निकलवा सके। इसी प्रकार की घटना यॉर्क काउंटी में भी हुई है, जो भी Pennsylvania में है। वहाँ पर भी हजारों की मात्रा में फ्रॉडुलेंट वोटर रजिस्ट्रेशन फॉर्म्स पाए गए हैं। इसकी भी जो संख्या बताई जा रही है वो भी तकरीबन 2500 के करीब है। इसके अलावा बक्स काउंटी Pennsylvania, जो कि वहाँ की एक काउंटी है, वहाँ पर जब वोटिंग चल रहा था उस दिन वोटिंग का जो टाइम ड्यूरेशन पूरा दिया जाता है उसके ढाई घंटे पहले ही उस बूथ को बंद कर दिया गया, जबकि वहाँ पर एक बहुत ही लंबी कतार वोटरों की ऑलरेडी उपस्थित थी। जी हाँ, बहुत ही लंबी कतार होने के बावजूद भी जो भी अथॉरिटीज वहाँ पर थे, जो भी ऑफिशियल्स वहाँ पर थे उस बूथ पर, उन लोगों ने उस बूथ को, वोटिंग बूथ को बंद कर दिया। अगर Pennsylvania की बात की जाए तो Pennsylvania 1990 के दशक से ही डेमोक्रेट्स की तरफ इंक्लाइन रहा है, उनकी तरफ उन लोगों का झुकाव रहा है और कॉन्स्टेंटली कई सारे सालों तक डेमोक्रेट की सरकार वहाँ पर बन के आई है। तो वहाँ पर डेमोक्रेट्स रूल करते हैं काफी लंबे समय से। लेकिन हाल में जो परिस्थितियाँ बदल रही हैं उसके चलते डेमोक्रेट्स को संभवतः ये डर लगा हुआ है कि कमला हैरिस शायद हार जाए और डोनाल्ड ट्रंप जीत कर आ जाए। तो उसी के चलते इस प्रकार की घटनाएँ, इस प्रकार की गतिविधियाँ की गई हों पूरे यूएसए में, ऐसा देखने को मिल रहा है। तो ये है Pennsylvania की तीन ऐसी खबरें जहाँ पर दो जगहों पर 2500-2500 के करीब total 5000 fake voter registration forms election authorities को भेजे गए हैं, ताकि उन 5000 लोगों के जो कि संभवतः यूएसए के सिटीजन भी नहीं है उनके वोटर आईडी निकाले जा सके, उन लोगों को वोटर लिस्ट में add illegally, unethically, immorally add किया जा सके। लेकिन फिर भी पूरी दुनिया में कई सारे ऐसे लोग हैं जो इसके बावजूद भी ये कहेंगे कि यूएस एक बहुत ही सफल लोकतंत्र है और उनके जो इलेक्शंस हैं वो बहुत ही सक्सेसफुल होते हैं और उनका एग्जाम्पल लेकर दूसरी जगहों पर भी इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से Pennsylvania की ये तीन खबरें थीं और इसके पहले हमने देखी यूएसए में जो स्टेट्स हैं जहाँ पर वोटर आईडी की कोई भी जरूरत नहीं है, कोई भी व्यक्ति किसी भी अन्य व्यक्ति का नाम लेकर वोट डाल सकता है।
अब इसके अलावा यूएसए में कुछ ऐसी भी जगह हैं जहाँ पर बैलेट पेपर का यूज ना होकर वोटिंग मशीन्स का यूज होता है, लेकिन उन वोटिंग मशीन्स में भी धांधली बहुत ही बड़ी मात्रा में हो रही हो, इस प्रकार की खबरें भी निकल कर आ रही हैं। अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है जो कि वहां पर यूएसए में यूज हो रही है, वो भारत में जो ईवीएम्स यूज होते हैं उससे काफी ही अलग है। भारत में जो ईवीएम्स यूज होते हैं, जो वोटिंग मशीन्स यूज होती हैं, वो टेक्निकली बहुत ही एडवांस्ड हैं, सिक्योर हैं और साथ ही में वो इतनी रैंडमाइज्ड हैं कि उसमें किसी प्रकार की भी धांधली करना काफी ही मुश्किल और यहाँ तक कि नामुमकिन भी हो सकता है। ये सिर्फ हम अपना मंतव्य नहीं दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ यहाँ के जो वोटिंग मशीन्स हैं भारत के, उसके खिलाफ कई सारी अर्जियां भी लगी हैं और कई बार अलग-अलग टेस्टिंग भी हुए हैं और वेरिफिकेशन भी हुए हैं और अल्टीमेटली ये पाया गया है, यहाँ की सुप्रीम कोर्ट ने, भारत की एपेक्स कोर्ट ने ऑथोराइज किया है कि ये जो ईवीएम्स भारत में यूज होते हैं उसमें किसी प्रकार की भी धांधली नहीं की जा सकती। लेकिन यूएसए में ऐसा नहीं है, वहां पर जो वोटिंग मशीन्स यूज होते हैं उसमें धांधली की जा सकती है और की जा रही है। इस इलेक्शन में कुछ वीडियोस इस प्रकार के भी निकल कर आए हैं जहां पर यह स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के नाम पर वोटिंग मशीन वोट करने नहीं दे रही और अगर कोई डोनाल्ड ट्रंप को वोट कर भी देता है तो उसकी जगह पर वोट चले जाता है कमला हैरिस को। जी हाँ, इस प्रकार की धांधली भी वहां पर हो रही है वहां के वोटिंग मशीन्स में और इसके भी वीडियो एविडेंसेस अवेलेबल हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे। साथ ही में इसी चीज को एडमिट किया मिशिगन स्टेट सेक्रेटरी, जो कि खुद एक डेमोक्रेट है, जॉसलिन बेंसन, उसने ये एडमिट किया कि वहां पर जो वोटिंग मशीन्स हैं पूरे यूएसए में, उनमें से ज्यादातर में इस प्रकार के प्रोग्रामिंग इश्यूज हैं जिसके चलते वो एक खास कैंडिडेट को वोट डालने नहीं दे रहा। अब ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि एक ही स्पेसिफिक व्यक्ति को पूरे यूएसए में जहां जहां भी वोटिंग मशीन्स लगे हैं उनमें से ज़्यादातर जगहों पर एक ही पर्टिकुलर कैंडिडेट को यानी कि डोनाल्ड ट्रंप को वो मशीन वोट करने नहीं देता। इसको कवर अप करने के लिए वो लोग इसको प्रोग्रामिंग इश्यू बता रहे हैं, लेकिन क्या हकीकत में ये प्रोग्रामिंग इश्यू है? क्योंकि अगर प्रोग्रामिंग इश्यू होता तो ये रैंडम होता, कहीं पर वो कमला हैरिस को वोट नहीं करने देता, कहीं पर वो ट्रंप को वोट नहीं करने देता। लेकिन पूरे यूएसए में जहां जहां से भी ये वीडियोस निकल कर आ रहे हैं उन सभी जगह पर ये बात कंसिस्टेंट है कि वो डोनाल्ड ट्रंप को वोट करने नहीं देता है। तो इसी प्रकार से यूएसए में जो वोटिंग मशीन्स भी यूज होती हैं उसमें भी धांधली इस प्रकार से की जा रही है ताकि कमला हैरिस को, डेमोक्रेट्स को जिताकर सत्ता में लाया जा सके। क्योंकि इस बार जो प्रिडिक्शंस निकल कर आ रहे हैं उससे ये स्पष्ट हो जा रहा है कि लोगों का झुकाव ज्यादातर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, जो भी नेशनलिस्ट हैं, जो भी राष्ट्रवादी हैं, वो सभी डोनाल्ड ट्रंप को वोट करने वाले हैं। तो उसी के चलते डेमोक्रेट अपने हिसाब से अलग-अलग जगहों पर बहुत ही गंदी चाल चल रहे हो, इस प्रकार का दिखाई पड़ रहा है।
फिर भी इसको पूरी तरह से अभी वेरीफाई नहीं किया जा सकता, तो किसी के ऊपर भी आरोप हम नहीं लगाएंगे, सिर्फ ये हमारा एक अनुमान है। Let's see how it comes out. तो दोस्तों ये थे कुछ एग्जांपल्स जिसमें पाँच से सात अलग-अलग न्यूज़ आइटम्स और आर्टिकल्स को लेकर और वीडियो एविडेंसेस के साथ हमने आप लोगों के साथ शेयर किया कि यूएसए में हाल में जो इलेक्शंस हो रहे हैं वो कितने रिलायबल हैं, कितने जेन्युइन हैं। और इसको भारत के साथ अगर कंपेयर करके देखें तो भारत के इलेक्शंस बेहतर हुए, ज़्यादा ऑथेंटिक हुए या फिर यूएसए, ये हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। ये सिर्फ कुछ इनिशियल रिपोर्ट्स हैं, इसके अलावा भी और कई सारे रिपोर्ट्स हैं। अगर हम शेयर करने जाएंगे एक ही वीडियो में तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो हम लोग दो से तीन वीडियो की एक सीरीज बनाएंगे। कल एक और वीडियो निकल कर आएगा इसी सीरीज में, जिसमें और भी न्यूज आइटम्स होंगी और भी वीडियो एविडेंसेस होंगे, ये प्रूव करने के लिए कि यूएसए के इलेक्शंस कितने जेन्युइन हैं और यूएसए में हाल में जो डेमोक्रेसी है वो कितनी रिलायबल है, कितनी जेन्युइन है और क्या वो एक एक्चुअल डेमोक्रेसी है भी या नहीं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमारे साथ कमेंट में जरूर साझा करें। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी को भाई दूज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथ ही में स्क्रीन पर क्यूआर कोड लगा है तो हमें फाइनेंशियल सपोर्ट करना भी ना भूलें, ताकि इस प्रकार की खबरें और इन्फॉर्मेशन हम लोग ला सकें, ताकि जो देश हम लोगों के ऊपर हमला करते हैं उनकी नेकेड रियलिटी हम आप लोगों तक पहुंचा सकें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।